यूपी के कौशाम्बी जिले भर में जिम्मेदार अधिकारी मौन, बालू माफियाओं का हौसला बुलंद। कौशाम्बी जिले भर में बालू माफियाओं का कहर बहुत तेजी से बुलंद दिख रहा है। यूपी सरकार बार बार ओवरलोड गाड़ियों पर अंकुश लगाने लगाए जाने की बात कह रही है, लेकिन हम आपको बता दें कि कौशाम्बी जिले के सैनी थाना व कड़ा धाम थाना के क्षेत्रों में प्रतिदिन सैकड़ों गाड़ियां बालू से पूरी तरह ओवरलोड होकर कुंडा प्रतापगढ़ जिले के लिए गुजर रही हैं। इतना ही नहीं, हम आपको बता दें कि बालू भरी ओवरलोड ट्रकों में नंबर प्लेट नहीं रहती है। जिन ट्रकों पर नंबर प्लेट भी रहती है उन्हें भी मिटा दिया जाता है, जिससे दुर्घटना होने पर ट्रक मालिकों पर कोई भी कार्रवाई न हो सके। आखिर ये बालू भरी ट्रकें जिले के किसी बड़े अधिकारी के दम पर निकाली जा रही हैं या फिर किसी बड़े नेताओं के दम पर निकलवाई जा रही हैं। अब देखना यह है कि जिले भर के जिम्मेदार अधिकारी गण इन बालू माफियाओं के साथ कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं या फिर कुछ पैसे के दम पर इन बालू माफियाओं को छोड़ दे रहे हैं। यह तो पूरी तरह जांच का विषय बना हुआ है।